नमस्तार दोस्तो मैं राहूल आप सभी का मंथन में स्वागत करता हूँ आज के इस सेशन में हम लोग जारखंड की अर्थ वस्ता से संबंदित जारखंड में उद्योग से संबंदित महत्पुर्व प्रस्णों के पहले भाग को देखेंगे पुर्व की तरह ही इस सेशन के लिए मैंने जारखंड में आयो जित पुर्व की परिक्षाओं में पूछे गए प्रस्णों को इस सेशन के लिए मैंने सामिल गिया है आगे बड़नेस से पुर्व यदि आप लोग इस सेशन का पीडिया प्राप्ट करना चाहते हैं तो आईए आज के सेशन को प्रारंब करते हैं और हम अपने पहले प्रस्ण की और आगे बढ़ते हैं तो हमारा पहला प्रस्ण है और ज्योगिक विकास को बढ़हावा देने के उद्देश से 1972 में बिहार सरकार द्वारा AI-ADA की अस्थापना की गई AI-ADA का कोण रूप क्या है ओप्शन आपके दिये गए हैं ओप्शन ए अमलाबाद इंडस्ट्रियल और अगरिकल्सर डेवलप्मेंट ऑफोरिटी बी अंगर पर्खर इंडस्ट्रियल एन्वल डेवलप्मेंट एसोसियेशन ती आदित्यपूर इंडस्ट्रियल एरिया AI-ADA का पुल्पॉर्म होता है और आदित्यपूर इंडस्ट्रियल एरिया डेवलप्मेंट ऑफोरिटी की जो अस्थापना है या 1972 इसवी में ततकालीन बिहार सरकार के द्वारा बिहार में अध्योगिक विकास को बढ़ावा देने के लिए किया गया था अब यह आदित्यपूर इंडस्ट्रियल एरिया डेवलप्मेंट ऑफोरिटी का जिस संपोर 17 विकार था हुआ कहा था तो ध्यांग रखेगा या पुल्हान प् अधित्यपूर इंडस्ट्रियल एरिया डेवलप्मेंट ऑफोरिटी के अंतरगत जहारखंड के तीन जी लोग को सामिल किया जाता है अगला प्रस्न है बोकारो स्टील प्लांट सार्विनिक छेत्र में चौथे एककृत प्लांट की अस्थापना किसके सहीजोग से हुई थ तो यहां पर आपको बताना है कि किस देश के सहीजोग से बोकारो स्टील प्लांट की अस्थापना की गई थी तो इस प्रस्न का उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी सोवियत संग के सहीजोग से बोकारो स्टील प्लांट की अस्थापना की गई थी और यह जो अस्थापना किय गया था इस प्लांट प्लांट का झारकंड की बोकारो जिले में ध्यान रखे गांफरना की गई थी और अस्थापना का कार जो था 1965 इस भी से प्रारम हुआ था और 1966 इस वी में इसकी आधहार सिला ततकालीन परधान मंत्री इंदिरा गांधी के द्वारा रखा गया था इस कारखाने का जो निर्मान कारे था या 6 अप्रिल निर्मान कारे शे अप्रिल 1968 से प्रारम हुआ था निर्मान कार्य और इस कारखाने से 2 अक्टूबर, 2 अक्टूबर 1972, 2 अक्टूबर को महात्मा कांदी का जन्म दिवस भी है और 2 अक्टूबर कोई ही वो कारो स्टील प्लांट से उत्पादन या इसपात का उत्पादन प्रारम्भ हो गया था और इस कारखाने को पूर्ण होने में जो समय लगा था हुआ लगवा 26 फरवरी 1978 इसवी तक यह जागर के पूर्ण रूप ले पाया था तो यहाँ पे कुछ डेट्स हैं इन डेट्स को आप ध्यान में रखेगा कि यदि कोई भी डेट्स से प्रस्न पूछा जाता है तो आप उसका सही सही उत्तर दे सकते हैं अगला प्रस्न है धनवाद के निकट एक प्रसिद्ध उर्वरक कॉंपलेक्स तिंदरी यूनिट जारखंड में किस नदी के चट पर इस्थी थे आपके दामोदर मयुराक्षी स्वन रेखा और डी संख नदी तो इस प्रस्न का उत्तर हो जाएगा option के दामोदर नदी के किनारे धनवाद में चिंदरी यूनिट इस्थी थे और चिंदरी में उर्वरक कॉंपलेक्स इस्थी थे जहां विभिन प्रकार के उर्वरकों का निर्मान किया जाता है मैप में यदि हम लोग देखने का प्रयास करें तो यह रहा आपका ध धनवाद में सिंदरी में आपका अस्थापिद किया गया है और ये किसके किनारे है सिंदरी दामोदर नदी के किनारे इस्थित है का सिंद्री गुर्बर का है तो दामोदर नदी के किनारे इस्थित है अगला प्रस्ण है धारखंड का निलांचल आइरन एंड पावर लिमिटेड पोन स्वामित वाली किसकी सहाय कमपनी है ऑप्शन्स है बाल प्राइबेट लिमिटेड बी कोहिनूर इंडस्ट्री लिमिटे निलांचल आइरन एंड पावर लिमिटेड पाली के असथाफ्ना कहां हुई है तो इसकी असथाप्ना जमस्यदपूर के निकट है कांधरा में की गई है कांधरा में में और ये कांध्रा कहा है कांध्रा आपका सराय केला खसावा में है changes अदि मचैश्व पुर आपका शिंग भूमपूर भी सिंग भूमजीले में इस्थित है और इस कमपनी की अस्थापना 2002 में की गई थी निलांचल आयरन एंड पावर लिमिटेड की अस्थापना 2002 में कांध्रा सराय केला थर्षावा में की गई थी, अगला प्रस्थ है भारत का सबसे सबसे बड़ा बिस्फोटक कारखाना है। सिंद्री, B संथाल परगना, C छोटा नागपूर, D गोमिया। तो इस प्रसल का उत्तर हो जाएगा और का उप्शन D, गोमिया में भारत का सबसे बड़ा बिस्फोटक कारखाना इस्तित है। और गोमिया बिसिकली है कहां ? तो गोमिया आपका वो कारोजिला में इस्तित है और इसकी अस्थापना पर्थम पंचवर्षिय योजना के दोरान की गही थी। गोमिया में विश्फोटक कार खाने की अस्थापना पर्थम पंचवर्षी योजना के दौरान पांच नवंबर पांच नवंबर 1955 इस भी को की गई थी और भारतिय विश्फोटक लिमिटेड आई ई एल इंडियन एक्स्प्लोजिव लिमिटेड कार खाना इस समय अस्थापित किया गया था जो भारत का सबसे बड़ा विश्फोटक कार खाना माना जाता है अगला प्रस्ण है वो कारों में इस पात कार खानों में आईरन ओर या लोह अयसल की आपूर्थी कहां से की जाती है आप्शन है आपके A. नर्बा पहाड खान B. बैला डिला खादान C. क्योजहर खान और D. बाबा बुदन खान तो इस प्रस्ण का उत्तर हो जाएगा आप्शन C. क्योजहर खान से बोकारों के इस पात सहयंत्रों को लोह अयसल की प्राप्ती होती है पूरू में हम लोग दे उसे आपका क्योजहर और क्योजहर और क्योजहर और आपका कीरी बुरु खान ध्यान रखेगा कीरी बुरु खान कीरी बुरु खान आपका पश्मी सिंभू में इसी थे वहीं इस कार खाने को कोईला की जो प्राप्ती होती है या होती है जर्या और बोकारों की खानों से ज वहीं चूना पथर की बात करें चूना पथर तथा डोला माइट की बात करें, तो यह भवनासपूर गढ़वा, भवनासपूर गढ़वा में और मेदनी नगर, पलामू से चूना पथर और दोलो माइट प्राप्ट होती है वहीं पानी जल बालू और आपका क्वार्ट जाइट जल बालू और फ्राप्ट करता है गरगा और तेनु घाट से जल बालू और चुना पत्थर डोलो माइट आपका भवनातपूर और मेदनी नगर कोईला जहरिया और बोकारो और आयरन और पुरिशात के क्योज़र की खादान और पश्मी सिंभूम के किरी बुरुखान से यह लौ आयस की प्राप्ति करता है अगला प्रसन है इन में से क्या जारखंड का परमुख उद्योग है ऑप्शन में दिया गया है खानीज आधारित क्रिशी आधारित खाद प्रसन से करन और डी उपरोक्तर तभी तो इस प्रसन का उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी और हम लोग ध्यान से यदि देखें तो जारखंड में नकेबल खानीज अपीतू राची जीला खाद प्रसन से करन के लिए अत्यांत ही एक महत्तपूर्ण जीला है जारखंड में और जारखंड के उद्योगों का जबी भाजन हम लोग करते हैं तो वह चार भाग खानीज आधारित उद्योग, क्रिशी आधारित उद्योग, आपका वन आधारित और अंत में खाद प्रसन से करन उद्योग, यह चार परमुक उद्योग जारखंड में बर्तमान में परचली थे हैं, वन उद्योग के अंतरगत हम लोग लकड़ी या अन्य बनो उपज जैसे लाह और आपका महवा, आपका अन्य विभिन प्रकार के बीज जड़ी बूटी आदी आते हैं, अगला प्रसन है, धारखंड राज और द्योग के निती 2001 के अनुसार, निर्यात संबर्धन और द्योग के पार्क को कहां अस्थापित करने का प्रस्ताव है, आप्शन से हैं, A. राच्ची, B. धनवाद, C. कोडर्मा और D. वोकारो, तो इस प्रसन का उतर ह है, ओप्शन B. धनवाद, जारखंड राज और द्योग के निती 2001, जो जारखंड की पहली और द्योग के निती थी, इसके अनुसार, निर्यात संबर्धन और द्योग की पार्ख्त की अस्थापना, धनवाद में करने का प्रस्ताव रखा गया था, जारखंड की पहली और 2001 से लेकर 2011 तक की 10 वर्षों की अभधी तक के लिए मानने थी और इस नीती के अंतरगत 10 परतिसत और दोगिक विकास दर ध्यान रखेगा पहली नीती के अंतरगत 10 परतिसत और दोगिक विकास दर का लक्ष रखा गया था लक्ष कितना था तो 10 परतिसत और दोगिक विकास दर परन्तु इस लक्ष को हासिल नहीं किया जा सका था अगला प्रस्ण है अलुमीनियम का कारखाना जारखंड में किस वर्ष अस्थापित हुआ था काफि कॉंप्लिकेटड और एक विवादित प्रस्ण है यहां पे उत्तर बराबर बदले जाते हैं कि ध्यान रखिएगा कि अलुमीनियम का कारखाना जारखंड में किस वर्ष अस्थापित हुआ यह एक विवादित प्रस्ण है अपने आपमें जारखंड के संदर में आप्शन दिये गए हैं आपके 1948, B.198, C.1937 और D.1947 यह चार आप्शन है तो इस प्रस्ण का उत्तर हो जाएगा आप्शन B.198 इस वी में अलुमीनियम का कारखाना जारखंड में अस्थापित किया गया था और जारखंड में जारखंड में ज्यान रखेगा राची के ति किल्ली प्रखंड के मुरी नामक अस्थान पर इंडियन अलुमीनियम कंपनी लिमिटेड के नाम से स्वाण रेखा नदी के तट पर यह भी ध्यान रखेगा कि स्वाण रेखा नदी के तट पर 1938 इसवी में अस्थापना की गई थी अलुमीनियम उद्योग की और उस समय इस उद्योग का जो स्वामित वह था आजादी के पर चार्ट वह था अपका भारत सरकार का परन्तु बर्तमान समय की हम लोग बात करें तो यह आदित बिर्ला गुरूप आदित बिर्ला क Slowly भूस है और इस नाम है आपका हिंड डाल को हिं डाल को इसका नाम रखा गया है और आदित बिर्ला गुरूप यह थाएक कूंपणी है यह सैंत्र जो है है स्यंत्र का दूसरा सबसे पुराना और सबसे बड़ा ऐलुमीनियम सयंत्र है ताथि इस सयंत्र को जो बॉक्साइट की प्राप्ति होती है वह जारखंड के पाठ परदेश ध्यां रखेगा इस इस ऐलुमीनियम सयंत्र को जो बॉक्साइट की प्राप्ति होगी वह पाठ वॉक्साइट से अलूमीना का निर्मान होता है ना कि अलूमीनियम का अलूमीनियम का निर्मान जारखंड में नहीं होता है केबल हम लोग मद्वर्थी उत्पाद अलूमीना का ही उत्पादन कर पाते हैं अगला प्रस्ण है जारखंड में किस वर्ट पर्थम और दोग की निती को लागू किया गया था और इसकी जो घोसना थी अगस्त 2001 में की गई थी इसका उद्देश क्या था तो राज में घरेलू एवं विदेशी पूंजी निवेश को बढ़ावा देना इसका मूल उद्देश था और जारखंड सरकार के दोरा बनाएगे यह पहली निती थी इस निती के तहट धारखंड के विभिन अस्थानों पर मिनी विकास केंद्र का विकास किया गया था जिसमें परमुख है आपका तसर रेशम पार्क तसर रेशम पार्क की जो अस्थापना थी इसके अंतरगत गोड़ा एवं चाईवासा में की गई थी गोड़ा और चाईवासा में इसके अंतरगत तसर रेशम पार्क की अस्थापना की गई वहीं एग्रो फूड प्रोसेसिंग पार्क की अस्थापना जो है राची राची एवं दुमका जिल्ले में की जानी थी, वहीं electronic पार्क के रूप में टाटी सिल्वे, टाटी सिल्वे में, टाटी सिल्वे आपका कहा है, नामकूम में ध्यान रखेगा, टाटी सिल्वे आपका, नामकूम में है, रांची जिल्ले के अंदर का, तो टाटी सिल्वे में electronic पार्क आपका धनवाद में की गई थी और प्लास्टिक पार्क की अस्थापना देवीपूर देवभर जिले में की जानी थी इसके अतरिक्त सौप्वेर टेक्नलोजी पार्क के रूप में राची जमशेश्पूर जसीडी और धनवाद में मिनी केंद्र कावगी कासर किया जाना था उद्योग घाट सिला और दौद छेटल से संबंदित हैं तो यहां पर हम लोग पूर्व में भी किसले सेशन में हम लोग कवर कर चुके हैं कि घाट सिला में किस आयस्क का सरवाधिक उत्पादन होता है धात्विक आयस्क की बात कर रहा हूं यहां पर तो तामबा का उत्प आरा के अनुसार तामबा और बन आदारित उद्योग घाट सिला और द्योग छेत्र से संबंदित हैं माइका की बात करें तो हमारा गिरिड़ी कोडर्मा और हजारी बाग जिला आता है बॉक्साइट पाठ के छेत्र में और कोईला जो है आपका उत्तरी तथा दक्षनी छोटा नाकपूर के जिलों में प्राप्त होता है अगला प्रस्ण है कि टिसको को निमलिखित खानू में से किसे से लोह आयस्क की आपूर्ती प्र आपका बाबाबुदन बी नुवा मुंडी बैला डीला और डी क्योजर तो इस प्रस्ण का उत्तर हो जाएगा आप्षन बी नुवा मुंडी से टिसको को लोह आयस्की प्राप्ती होती है और यह नुवा मुंडी की खान बेसिकली है कहां तो नुवा मुंडी की खान पश् प्राप्त होता है वह रानी गंज जर्या और वोकारो रानी गंज जर्या और वोकारो से क्या प्राप्त होता है कोईले की प्राप्ती होती है मैगनीज और क्रोमाइट मैगनीज एवम क्रोमाइट यह दोनों आयस्क जो है यह आपका चाइवासा से प्राप्त होता है चाइवा चुना पत्थर और डोलो माइट क्राफ्थ होता है आपका सुन्दर नगर ओडिशा से चुना पत्थर और डोलो माइट की प्राफ्थी होती है वहीं कच्चा लोहा मयुर्भान्ज ओडिशा तथा नोवा मुंडी जल तीनों चीजश कहां से प्राफ्थ हो जागा सुन रेखा और खरकई नदी से जल क्वाडजाइट और बालु की प्राफ्थी तिसकों को होती है अगला प्रसन है जहारखंड सरकार की 2016 और 12 नीती के लागू रहने की अबधी है कितने वर्सों तक थी तो option है आपका ए 5 वर्स तक या लागू रहने की अबधी थी और बचमान समय में यह नीती समाप्थ हो चुकी है और 2021 में जारखन सरकार ने नई और 12 नीती को लागू कर दिया है इस नीती की जो अबधी थी 2016 की और 12 नीती की यह थी आपका 1 एपरिल से 1 एपरिल 2016 से लेकर के आपका 31 मार्च 2021 तक और नई और 12 नीती 2021 जो लागू हुई है वह भी 1 एपरिल 2021 से लेकर के अगले 5 सालों के लिए यानि 2026 तक 31 मार्च 2026 तक नई और 12 नीती लागू अभी लागू है अगला प्रस्ण है HECL जो सारुलिनिक सेतर का एक उपकरम है को अस्थापित किया गया था कब अस्थापित किया गया था ओप्शन दिये गये हैं 1958,1949,1942 या 1952 तो इस प्रस्ण का उत्तर हो जाएगा आप्शन ए 1958 में HECL की अस्थापना की गयी थी और HECL जिसे हम लोग है भी इंजिनिरिंग कॉर्पोरेशन लिमिटेड के नाम से भी जानते हैं इसकी अस्थापना कब की गयी थी तो 31 दिसंबर 1958 इस भी को राची के हटिया धूरवा जिहां रखेगा राची के हटिया में इसकी अस्थापना की गयी थी 15 नवंबर 1963 को ततकालीन परधान मंत्री जवाहरलाल नहरू के द्वारा इस सैयंत्र को राष्ट्र को समर्पित किया गया था ततकालीन परधान मंत्री जवाहरलाल नहरू ने इसे आधूनिक भारत के मंदिर की संग्या दीथी या भी बहुत बार पूछा जा चुक्रा है कि आधूनिक भारत के मंदिर किस सैयंत्र को कहा गया है तो वह एची सील को कहा गया है अगला प्रस्ण है जहार्खन सरकार की नई और दौग्ज निती 2016 ने ग्रामीन विदुती करण को सर्वुच प्राथ मिख्ता देते हुए विदुती करण का लक्ष कब तक का रखा था ऑप्शन में दिये गये हैं आपके 2017 तक की लक्ष निलधारिक था ऑप्शन ए में और दौग्ज निती में पर्तमान तमय में एक अप्रिल 2021 से जहार्खन्ड में नई और दौग्ज निती लागू हो चुकी है और यह निती भी अगले पांच वर्ट्टो तक के लिए संचालित की जाएगी और इस निती में पांच सेक्टर भ्यान रखेगा कि और दौग्ज निती 2021 में पांच सेक्टर में मूलूप से फोकस किया जाएगा और इस निती का जो परमुख लक्षे है जहार्खन में पांच लाख लोगों को रोजगार और एक लाख करो रूपए का निवेश जहार्खन में निवेश को से करने का लक्षे रखा गया है अगला प्रस्ण है जारखंड में लौ एवं इस पात की कितनी और दोगिक इकाईयां अस्थापित की गई है आप्शन्स आपके दिये गए हैं दो चार छे याईन में से कोई नहीं इस प्रस्ण का उत्तर हो जाएगा ऑप्शन एक दो जारखंड में लौ इसपात की दो इकाईयां अस्थापित की गई है पहली एकाई आपकी बोकारो में इसी थे बोकारो स्पात सैंद्र और दूसरी एकाई पूर्वी सीवहों के जमशwashतपूर में टाटा अस्थील कारिदत है और टाटा स्टील जो है बिश्व की पाच भी सबसे बड़ी इस्पात सयंत्र है जबकि देश का नीजी छेतर का या सबसे बड़ा इस्पात सयंत्र है वहीं बोकारो इस्पात सयंत्र की बात करें तो यह सयंत्र देश का पहला स्वदेशी लोह इस्पात सयंत्र है जिसकी अस् प्रस्ण है जार्खंड का पहला कौपर गलाने का केंद्र कहां बनाया गया था ओप्शन से आपके A धनबाद B घाट सिला C मुरी और D जम्शेथपूर तो इस प्रस्ण का उत्तर हो जाएगा और जारखंड का पहला कॉपर गलाने का केंद्र बनाया गया था कॉपर क्या होता है तो तामबा होता है और यह गाट सिला जो है कहा है तो पूर्वी ती भूम में इस्तित है और इसकी अस्थापना कप की गई थी तो 1924 इस वी में पहला तामबा उत्पादन खान यहां पर अ गाट सिला में और इस भी में घाट सिला के ही निकट इंडियन कॉपर कॉर्पोरेशन लिमिटेड द्वारा तामबा सोधन कार खाना प्रारंभ किया गया था और 1930 में ही यहां पर पीतल बनाने का कार खाना अस्थापित किया गया था अगला प्रस्ण है जारखंड भारत के कुल लौह इसपाद का कितना प्रतिसत का उत्पादन करता है आप्शन है आपके A 17.6.0% B 13.4.0% C 15.3.0% और D 25.5.0% तो इस प्रस्ण का उत्तर हो जाएगा ऑप्शन D जारखंड के कुल जारखंड में भारत के कुल लौह इसपाद का 25.5.0% अकेला उत्पादित करता है अगला प्रस्ण है जारखंड में किस अस्थान पर और जारखंड विकास केंदर की अस्थापना की गई है तो आप्शन आपके दिये हुए हैं आप्शन A राची धनवाद, B बरही हजारी बाग, C नामकुम राची और D तुपुदाना राची तो इस प्रस्ण का उत्तर हो जाएगा ऑप्शन B बरही हजारी बाग में अद्द विकास केंदर की अस्थापना की बात की गई है यह हजारी बाग दिस्तिक है और यहां पर बरही में आपका अद्द विकास केंदर की अस्थापना की बात की गई है और बर्तमान समय में बरही नए अद्द नगरी के रूप में विक्सित हो रहा है अगला प्रस्ण है जारखंड का एक अद्द विकास चेतर आदित्यपूर इस सहर के समीफ इस्तित आप्शन तापक आपका पूर्वी सिभूम में है और आदित्यपूर की हम लोग बात करें तो आदित्यपूर सराय केला खसावा जिला के अंतरगत आता है अगला प्रस्ण है इंडो असाई ग्लास कंपनी लिमिटेड जारखंड के निमलिखित में से किस जिले में एक परमुक ग्लास कंपनी ऑप्शन ए खरववा B सिंडेगा C रामगर और जामचाड़ तो उत्तर हो जाएगा और उलामगर में इंडो असाई ग्लास कंपनी लिमिटेड की अस्थापना उप्षापन के द्यान रखेगा इंडो अचाई ग्लास फ्रीक्टरी की अस्थापना का की गई है तो यह की त के पुरकूंडा में इस अच्यारुनिक कांच कार खाने को अथापित किया गया है और जारखंड की बात करें तो यहाँ पर कांच उद्ध्यों के अन्न परमूसकेंद्र कहा कांद्र है कांद्रआ, आपका सराएकेला खसावा मेंौ चाहे किरा आपका धन्वादंद्सक्रा सराएकेला खसावा में यहां और ककेला धन्वाद प्रशिद्ध कंच उद्योग में पर्मुक कंद्र में जाना जाता है अगला प्रस्ण है ज़ार्खंड में कितने जिला उद्जयोग केंदर हैं? उप्षन है आठ 14, 13 और 12 तो इस प्रस्चन का ऊतर हो जाएगा option D, धारखंड में 12 जिला उद्ध्योग केंद्र अस्थापित किये गए हैं और जिला उद्ध्योग केंद्र कारेकरम की जो सुर्वात थी यह 1978 इस भी में 1978 इस भी में केंद्र सरकार के द्वारा किया गया था और इसका जो मूल उद्ध्य से था यह था और सुक्ष्म लगू, और मद्धम उद्ध्योग के साथ साथ है ग्रामु उद्ध्योग का विकास तथा उनके सतत संचालन में सहयोग परदान करना इन उद्योग केंद्रोग का विकास जारखंड के 12 जिलों में किया गया यह 12 जिले हैं आपका राची, धनवाद, आपका पश्मी, सीभूम, आपका दुमका, पलामू, लोहट डग्गा, और गिरीडी, गिरीडी हो गया आपका, आपका देव जोगहर, हजारीवाग, गुमला, गोड़्डा और साहिवगंज, आपका कुल 12 जिला केंदर की अस्थापना की गई थी, जिला उद्योग केंदर के अंतरगत, अगला प्रस्न है, जारखंड में किस अस्थान पर वेदानता सम्मू, तर जारखंड खनिज, विकास, निगम, संजुक्त रूप से एक इसपात सेंदर की अस्थापना करेंगे, आप्शन से लोहडगगा, गुमला, मनोहरपूर और सिंग भूम, तो इस प्रस्न का उत्तर हो जाएगा, आप्शन सी, मनोहरपूर में, वेदानता सम्मू और जारखंड खनिज, विकास, निगम के द्वार संजुक्त रूप से इसपात सेंदर की अस्थापना की जा रही है, अब यह मनोहरपूर है कहाँ, तो पश्च्मी सी भूम में इसी थे, और यहां पर बेदानता और जारखंड खनीज विखास निगम के द्वारा एक लोग इस्पात सयंत्र की अस्थापना का विखास किया जाना है अगला प्रस्ण है भारत सरकार ने इलक्ट्रोनिक निर्मान क्लस्टर की स्विकृति दी है कहां पर दी है आदित्यपूर, B. तुकुदान, C. जसी, D. और D. बोकारो तो इस प्रस्ण का उत्तर हो जाएगा आप्शन के आदित्यपूर में भारत सरकार ने इलक्ट्रोनिक निर्मान क्लस्टर की स्विकृति परदान की है और आदित्यपूर कहां पर इसी थे तो यह जम्शेदपूर के पास आदित्यपूर और दव्चेत्र में यह इसी थे यहां पर 500 कवर रुपे का बिनिवेश किया जाएगा बिनिवेश आपका अलग अर्थ हो आटो मुवाइल तथा मुवाइल उद्योग और तथा मुवाइल में उपयोग किये जाने वाले विभिन परकार के इलक्ट्रोनिक कॉंपोनेंट का विकास या निर्मान इस क्लस्टर में किया जाएगा अगला प्रस्ण है नेशनल इंस्ट्यूट औफॉंड्री एंड फोर ची में नेशनल इंस्ट्यूट ऑफॉंड्री एंड फोर्ज टेक्मिलोज़ी इस्थी थे अगला प्रस्ण है जेस एमडी सी द्वारा अस्थाफित ग्रेनाइट पॉलिशिंग उद्योग अवस्थी थे कहां है तो तुपुदाना रांची बी मधुपूर सी पाकूर और द तराइकेला खरसावा यह चारों ऑप्शन है और इस प्रस्ण का उत्तर हो जाएगा ऑप्शन के तुपुदाना राची में जेस एमडी सी द्वारा ग्रेनाइट पॉलिशिंग उद्योग का विकास किया गया है और खूटी के पेलांगी ध्यान रखेगा खूटी के पेलां ग्रेनाइट की कटिंग और पॉलिशिंग के लिए यहां से ग्रेनाइट पत्थर को भेजा जाता है अगला प्रस्ण है कंपनी के नाम धार्खन में उनके संबंधित पते के साथ में हमें मिलाना है कंपनी का नाम दिया गया है हुड को दूसरा है बेदानता लिमिटेड ति पुड़को जो है यहां पर सी में असोक नगर लिमिटेड रांची में इस्तित है पेदानता लिमिटेड जो है आपका वह हर्मू रांची में है और डाल्मिया सिमेंट भारत बाली डी वोकारों में है तो अगर हम आप्शन के अनुशार देखे तो हमारा आप्शन बी सही अप्शन बी तही उत्तर इसका हो जाएगा अगला प्रस्ण है आदित्यपूर और जग छेत्र जो एसिया के सबसे बड़े और जग छेत्र में से एक है वह इसी थे कहां इस प्रस्ण का उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी इस प्रस्ण का उत्तर हो जाएगा सराय केला में आदित्यपूर और जग छेत्र इस्तित है जो एसिया का सबसे बड़ा और जग विकास छेत्र में से एक है और यह छेत्र है कहां पर तो यह छेत्र आपका सराय केला खरसाव मौजिले में इस्तित है और आदित्यपूर और दगल्ग शेत्र विकास प्राधिकरण के अंतरगत जम्षेत्पूर का शेत्र तथा ये संपूर्ण कुलहान प्रमंडल सामिल होता है कुलहान प्रमंडल तथा जंशेदपूर का छेत्र इसके अंतरगत आएगा आदित्य नगर और दवल के विकास छेत्र के अंतरगत अगला प्रस्न है हिंदुस्तान कौफर लिमिटेड की भारत में कौन सी एक मात्र इकाई है जो मेहल एक्सच इस प्रस्न का उत्तर हो जाजगा option B घाट सिला में ज cloudy से भी ध्यान रखेगा आप लोग imperals आपका हो जाएगा लंद केटर हो रहा है वा ऑम घृच्चे constitu में 00th इा这 और यह आपका लंदन घंच हो टाक शेंच ऑडgrow स्काश निकल का उत्पादन हो रहा है वह घाट सिला में किया जा रहा है और इस निकल का जो उत्पादन है यह मूल रूप से हिंदुस्तान कॉपर लिमिटेड एसी एल के सेयंतर से किया जाएगा और बरतमान समय में हिंदुस्तान copper limited की घाच्छिला एकाई भारत में London metal exchange grade का nickel उत्पादन करने वाली एक मात्र एकाई है और nickel धातु का उपयोग हम लोग कहाँ पर करते हैं तो stailness steel के उत्पादन करने में हम लोग nickel का उपयोग करते हैं अगला प्रस्न है Tata Robinson Frazier TRE Limited का promotion Tata Steel और ACC Limited के द्वारा किया गया था, TRF की अस्थापना कब हुई है तो TRF की जो स्थापना है option A 20 November 1962 USB को किया गया है और इसकी अस्थापना कहां की गई है तो Tata Steel और ACC Company के द्वारा अमेरिका के Hebit Robinson ध्यान रखेगा अमेरिका के Hebit Robinson तथा अमेरिका की Hebit Robinson और Britain की GE General Electric Company की एक सहाय कंपनी ट्वेजर और चलमर्स डिरिजन के द्वारा तक्निक की सहियोग प्रदान करके इसका निर्मान या अस्थापना करवाया गया था और इस सहयंत्र से बिजली और इस्पात सहयंत्र साथ-साथ-बंदरगाह उर्बरत और खानन छेत्रों के लिए विभिन परियोजनाओ परियकार्य करती है धारखंड के उद्योग से समबंदित आज का जो यह सेशन था यही पर समाप्त होता है आशा करता हूं कि आज के सेशन से भी आप लोग को लाप राप हो रहा है तो वीडियो को अपने ग्रूप्स और मित्लों के साथ भी शेयर करने के अच्छिक सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूले अंतर देखने के लिए धन्यवाद देखते रहे हैं मंधल क्योंकि मैं इसके वीडियो लादा रहता हूं थैंक्यू